नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बीपीएससी में चालीस हजार से अधिक प्रधान शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू। बिहार एमएलसी चुनाव में बीजेपी आरजेडी के संभावित उम्मीदवार तय। ई क्षमता ऐप से नर्सिंग छात्रों को मिलेगी सुविधा। जमीन के बदले नौकरी मामले में टली सुनवाई। रोहित शर्मा ने राहुल द्रविड़ का तोड़ा रिकॉर्ड। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बीपीएससी में चालीस हजार से अधिक प्रधान शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू। बिहार लोक सेवा आयोग ने राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में चालीस हजार पाँच सौ छह प्रधान शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी। शिक्षा विभाग ने सामान्य प्रशासन विभाग को नियुक्ति की अधियाचना भेजी है। आपको बता दें कि इसके बाद सामान्य प्रशासन विभाग बीपीएससी को अधियाचना भेजेगी और संभावना जताई जा रही है कि बीपीएससी जल्द ही इसके लिए विज्ञापन जारी करेगा, साथ ही आवेदन की मांग करेगा। प्रारंभिक स्कूलों में कार्यरत शिक्षक प्रधान शिक्षकों के लिए आवेदन करेंगे। मालूम हो कि कैबिनेट ने प्रारंभिक विद्यालय प्रधान शिक्षक नियमावली साल 2024 को मंजूरी दी और इसके लिए न्यूनतम आठ साल की सेवा पूरी करने वाले शिक्षक आवेदन करेंगे। बीपीएससी इसके लिए लिखित परीक्षा का आयोजन करेगी। ई क्षमता ऐप से नर्सिंग छात्रों को मिलेगी सुविधा। ई क्षमता ऐप से नर्सिंग छात्रों को ऑनलाइन पढ़ने की सुविधा मिलेगी। इससे विद्यार्थियों का क्षमता वर्धन होगा। फिलहाल ANM और GNM के छात्र और छात्राएं ऑनलाइन अध्ययन से जुड़ी सामग्री को डाउनलोड कर सकेंगे। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग ने करार किया। बिहार नर्सिंग रजिस्ट्रेशन काउंसिलिंग के जरिए नर्सिंग संस्थानों को ये सुविधा मुफ्त में मिलेगी। स्वास्थ्य विभाग को इसके लिए किसी भी प्रकार की कोई राशि खर्च नहीं करनी पड़ेगी। छात्र और छात्राओं को इस ऐप पर लॉगिन करने के लिए पासवर्ड मिलेगा और पढ़ने के साथ ही अध्ययन सामग्री में वॉइस सुनने का भी ऑप्शन होगा। समय समय पर ऐप के माध्यम से ऑनलाइन परीक्षा भी ली जाएगी। जमीन के 22 फीसदी दस्तावेज आधार से जुटे। बिहार में जमीन के दस्तावेजों को मालिकों के आधार कार्ड से जोड़ने का काम हो रहा है और राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग इसके लिए काम में जुटा है। फिलहाल पिछले साल अक्टूबर और नवंबर से इस काम की शुरुआत की गई थी, लेकिन अब तक बाईस दशमलव छह आठ फीसदी ही लोगों ने इस काम को किया और बांका, सुपौल और जहानाबाद को छोड़कर शेष किसी भी जिले में पचास फीसदी से अधिक काम पूरा नहीं हुआ। पटना जिले में इस काम का प्रतिशत सात दशमलव चार चार है, जबकि बांका जिले में साठ दशमलव शून्य नौ प्रतिशत जमाबंदी को आधार से जोड़ने का काम हुआ। आपको बता दें कि बिहार में जमीन जमाबंदी की कुल संख्या चार करोड़ आठ लाख एक हजार सात सौ पचपन है। इसमें बिरानवे लाख पचपन हजार दो सौ अड़सठ दस्तावेजों को आधार से जोड़ने का काम पूरा हो चुका है। चंद्रशेखर आजाद की पुण्यतिथि आज, सीएम नीतीश कुमार ने दी श्रद्धांजलि। चंद्रशेखर आजाद की आज पुण्यतिथि है। इन्हें बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने श्रद्धांजलि दी, साथ ही उन्हें नमन किया। आपको आपको चंद्रशेखर आजाद के बारे में बता दें कि उन्होंने देश की आज़ादी की लड़ाई में अहम योगदान दिया। काफी कम उम्र में वो देश की आज़ादी की लड़ाई में शामिल हो गए थे और अपने पूरे जीवन को देश के लिए कुर्बान किया। उन्हें स्वतंत्रता संग्राम के महानायक के रूप में याद किया जाता है। चंद्रशेखर आजाद ने प्रण लिया था कि वो कभी अंग्रेजों के हाथों पकड़े नहीं जाएंगे और ना ही ब्रिटिश सरकार उन्हें फांसी देगी। इसी वजह से उन्होंने सैकड़ों पुलिस वालों से 20 मिनट तक अकेले लड़ाई की और उसके बाद अपनी पिस्तौल से आखिरी गोली खुद को मार ली थी। आपको बता दें कि चंद्रशेखर आजाद अपने प्राण को देश के लिए उन्होंने कुर्बान किया था। बिहार एमएलसी चुनाव में बीजेपी आरजेडी के संभावित उम्मीदवार तय। बिहार एमएलसी चुनाव में बीजेपी और आरजेडी के संभावित उम्मीदवार तय है। आपको बता दें कि बिहार विधान परिषद के 11 सदस्यों का कार्यकाल खत्म हो रहा है और इनमें भाजपा के तीन नेता मंगल पांडे, शहनवाज हुसैन और संजय पासवान शामिल है। हम कोटे से मंत्री संतोष सुमन का कार्यकाल भी खत्म हो रहा है और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने जीतन राम मांझी को एक सीट देने का समर्थन किया। ऐसे में भाजपा की ओर से तीन नेता ही विधान पार्षद बनेंगे। बीजेपी में विधान पार्षद के तौर पर कई नामों की चर्चा है। उधर महागठबंधन की बात करें तो महागठबंधन में पांच से तीन पर राजद के प्रत्याशी होंगे। आपको बता दें कि राजद तीन मार्च को अपने प्रत्याशियों का ऐलान कर सकती है। हालांकि चर्चा हो रही है कि बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी एक बार फिर से विधान परिषद में पहुंचने वाली है। के के पाठक ने 18 जिलों के शिक्षक के लिए वेतन की राशि को किया जारी। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने 18 जिलों के नियोजित शिक्षकों के लिए वेतन भुगतान की राशि को जारी कर दिया। शिक्षा विभाग ने 111 करोड़ संतावन लाख की राशि स्वीकृत की। इस संबंध में के के पाठक की ओर से आदेश जारी हुआ। इन जिलों में अररिया, किशनगंज, खगड़िया, औरंगाबाद, गोपालगंज, बेगूसराय, गया, गोपालगंज, बक्सर, Bhagalpur, भोजपुर, मधुबनी, मुंगेर, रोहतास, मुजफ्फरपुर, सारण, समस्तीपुर और सिवान शामिल है। आपको बता दें कि नियोजित शिक्षकों के वेतन के लिए राशि जारी कर दी गई है और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव ने इसके लिए आदेश जारी किया। वहीं एक हजार एक सौ सत्ताईस विज्ञान शिक्षकों के वेतन भुगतान के लिए भी राशि जारी की गई है। PMCH के पुनर्विकास कार्य का हुआ लोकार्पण। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने PMCH के पुनर्विकास कार्य का लोकार्पण किया और इसके बाद ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा अस्पताल बनने जा रहा है। आपको बता दें कि पटना मेडिकल अस्पताल के पुनर्विकास योजना के तहत नौ सौ तीन दशमलव पाँच सात करोड़ की लागत से निर्मित भवनों का उद्घाटन कार्य किया गया है और इसके अलावा राज्य के दो सौ चौदह परियोजनाओं के लोकार्पण का काम किया जाएगा। PMCH में अब पांच नई सुविधाएं होने वाली है। बताया जा रहा है कि PMCH को विश्व स्तरीय अस्पताल बनाया जा रहा है। यहाँ एक हजार अस्सी बेड फिलहाल है, जबकि अगले साल तक यहाँ पर दो हजार दो सौ पचास बेड होंगे। बिहार में पंकज उधास के स्वागत के लिए पूरा राज परिवार होता था खड़ा।
Bihar में पंकज उधास के स्वागत के लिए कभी पूरा राज परिवार खड़ा हो जाता था। आपको बता दें कि उनका यहाँ पर भव्य तरीके से स्वागत किया जाता था। चार सालों तक ऐसा लगातार हुआ। Bihar में उनके लाखों चाहने वाले हैं। दरअसल जमुई के रहने वाले दिवंगत केंद्रीय मंत्री दिग्विजय सिंह ने पंकज उधास की दोस्ती के किस्से काफी मशहूर है। कई बार दिग्विजय सिंह ने उन्हें यहाँ बुलाया और ये वहाँ आए भी थे। बताया जाता है कि दिग्विजय सिंह को संगीत से काफी प्रेम था और उनकी पंकज उधास से दोस्ती काफी खास थी। इनकी मित्रता काफी गहरी थी। मालूम हो कि पंकज उधास का लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया है और उनके जाने से उनके लाखों करोड़ों चाहने वाले गहरे सदमे में हैं। Tejashwi Yadav के काफिले में शामिल गाड़ी हुई हादसे का शिकार। Bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav के काफिले में शामिल गाड़ी हादसे का शिकार हो गई। इसमें चालक की जान चली गई, जबकि आठ से अधिक लोग घायल बताए जाते हैं। एस्कॉर्ट में शामिल वाहन अनियंत्रित होकर हादसे का शिकार हो गई है। गाड़ी ने डिवाइडर को टक्कर मारते हुए दूसरे लेन में जा रही कार को भी टक्कर मार दी और घायल लोगों को इलाज के लिए फिलहाल अस्पताल में भर्ती कराया गया है। यहाँ इनका इलाज चल रहा है और पूर्व डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav की ओर से फिलहाल इस मामले में कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है। दूसरी ओर पुलिस इस पूरे मामले की जांच में जुटी है और आगे की कार्रवाई कर रही है। Bihar से मुंबई जाने वाले यात्रियों के लिए चलेगी ये ट्रेन। Bihar से मुंबई जाने वाले यात्रियों के लिए खुशखबरी है। इनके लिए छपरा एक्सप्रेस को फिर से शुरू किया गया है। इस कारण यात्रियों को अपनी मंजिल तक पहुंचने में काफी आसानी होगी। छपरा एक्सप्रेस को रेलवे ने नियमित रूप से चलाने का फैसला किया है। ये ट्रेन छपरा के लोकमान्य तिलक टर्मिनल तक जाएगी। इसके बाद सलेमपुर भटनी छपरा रेलखंड से होते हुए नियमित रूप से संचालित की जाएगी। पूर्व के निर्धारित समय सारणी के अनुसार ही इस ट्रेन का परिचालन होगा। वहीं ट्रेन के एक बार फिर से शुरू हो जाने के कारण यात्रियों में खुशी देखने को मिल रही है। आरा में लालू परिवार के करीबी के घर ईडी की छापेमारी। आरा में लालू परिवार के करीबी अरुण यादव के घर ईडी ने छापेमारी की है। राजद विधायक किरण देवी के घर ईडी ने रेड मारी। जमीन के बदले नौकरी घोटाले मामले में ये कार्रवाई हुई है। बताया जाता है कि आरजेडी की विधायक अपने पति और परिवार के लोगों के साथ किसी कार्यक्रम में शामिल होने के लिए गई थी और पूर्व में भी विधायक के घर पर छापेमारी हुई थी। फिलहाल ईडी की टीम कई गाड़ियों के साथ उनके घर पर पहुंची। जानकारी के अनुसार इस दौरान विधायक के पुत्र घर पर मौजूद रहे। पूर्व विधायक अरुण यादव लालू परिवार के काफी करीब माने जाते हैं। लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी ने तैयार की रणनीति। लोकसभा चुनाव को लेकर भाजपा ने मास्टर प्लान तैयार कर लिया है। सोनपुर में बीजेपी और संघ के बीच समन्वय बैठक हुई। इसमें पार्टी की रणनीति तैयार की गई। ग्रामीण स्तर पर लोगों को खुद के साथ लेकर चलने पर चर्चा की गई है। इसमें संघ ने भाजपा नेताओं को एक सर्वे रिपोर्ट सौंपा। इसके जरिए ये जानकारी हासिल की जाएगी कि भाजपा को किन इलाकों में ध्यान देना है। पटना में भी भाजपा के नेताओं ने चुनाव की रणनीति पर चर्चा की है। लोकसभा चुनाव की रणनीति को लेकर पदाधिकारियों को दिशा निर्देश दिए गए हैं। केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं को गरीब लोगों के बीच पहुंचाने की सरकार की योजना है और भाजपा के कार्यकर्ता गांव-गांव जाकर इसके लिए अभियान चलाएंगे।
जमीन के बदले नौकरी मामले में टली सुनवाई। जमीन के बदले में नौकरी मामले में सुनवाई 14 मार्च तक के लिए टल गई है। सीबीआई ने चार्जशीट दायर करने के लिए दो हफ्ते का समय मांगा है। इसके लिए कोर्ट ने सीबीआई को समय भी दिया है। साथ ही 14 मार्च तक के लिए सुनवाई को टाल दिया। मालूम हो कि राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव और पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी सहित 14 आरोपितों के खिलाफ सीबीआई चार्जशीट दाखिल कर चुकी है। जमीन के बदले नौकरी के कथित घोटाले मामले में 14 मार्च को अगली सुनवाई होगी। ईडी और सीबीआई दोनों ही अपने स्तर से मामले की जांच कर रही है। Sushil Modi ने राहुल गांधी और Tejashwi Yadav पर साधा निशाना। Sushil Modi ने राहुल गांधी और Tejashwi Yadav पर निशाना साधा है। साथ ही केजरीवाल को लेकर कहा है कि शराब घोटाले में आरोपी दिल्ली के सीएम केजरीवाल साल 2017 से अब तक अरुण जेटली, नितिन गडकरी, विक्रम सिंह, कपिल सिब्बल, अमित सिब्बल और अवतार सिंह आदि से मानहानि का मुकदमा हारने पर लिखित रूप से माफी मांग चुके हैं। राहुल गांधी, Tejashwi Yadav और केजरीवाल जानबूझकर अपने विरोधी नेताओं पर आरोप लगाते हैं और अभद्र टिप्पणी करते हैं। Sushil Modi ने कहा कि Tejashwi Yadav और राहुल गांधी को न्यायालय में क्षमा याचना करनी पड़ी थी। रोहित शर्मा ने राहुल द्रविड़ का तोड़ा रिकॉर्ड। रोहित शर्मा ने कप्तानी के मामले में राहुल द्रविड़ का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। टेस्ट सीरीज में भारत ने इंग्लैंड को पांच विकेट से हराया। इसके साथ ही रोहित शर्मा ने टेस्ट जीत के मामले में राहुल द्रविड़ को पीछे छोड़ दिया। भारतीय टेस्ट के इतिहास में संयुक्त रूप से रोहित शर्मा पांचवें सबसे सफल कप्तान बन चुके हैं। आपको बता दें कि राहुल द्रविड़ ने 25 टेस्ट में कप्तानी की और इसमें से आठ बार भारत को जीत दिलाई। दूसरी ओर रोहित शर्मा ने 15 टेस्ट मैच में भारतीय टीम की कप्तानी की, इसमें से 9 बार भारत को जीत दिलाई है। वहीं भारत को सबसे अधिक जीत दिलाने में धोनी दूसरे नंबर पर आते हैं, जबकि सबसे सफल कप्तान में विराट कोहली का नाम दर्ज है। इन्होंने अड़सठ टेस्ट मैच में 40 में जीत दर्ज कराई है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नवल किशोर झा, नौशाद रजा, विनय कुमार, गौरी कुमारी, गोना शर्मा, रंजन कुमार, झाड़ू पासवान, सुदय कुमार सिंह, मोहम्मद शकीर हुसैन, अर्जुन राम, सोनू कुमार पासवान, किशन चौबे, सतुल्ला पालवी, राजकिशोर महतो। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, इंग्लैंड के खिलाफ चौथे टेस्ट मैच में किस भारतीय खिलाड़ी ने आपको सबसे अधिक प्रभावित किया है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर, और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद।